जितेंद्र मिश्रा और आप सभी का हार्दिक स्वागत है मेरे चैनल पर। इस समय मैं हूँ चित्रकूट पावन धाम पर और यहाँ पर जो इस स्थान पर मैं रुका हूँ यज्ञवेदी आश्रम है और मेरे साथ है पंकज जी महाराज। सबसे पहले आपको प्रणाम और कुछ इस चित्रकूट धाम के बारे में कुछ बताएं कि इसका महत्व तो क्या है।
जय सिया राम, जय
लोग आते हैं जिनको ज्ञान का अभाव है, लोग यहीं से दर्शन करके चले जाते हैं। तो यहाँ पर कामतानाथ की परिक्रमा के साथ जो भी आसपास में तीर्थ स्थल है जिससे लोग जा करके श्रद्धा पूर्वक जा करके दर्शन कर सके, उनके बारे में आप बताएं।
जय जय श्री सीताराम जी महाराज की जय हो।
जय।
चित्रकूट में तो भगवान राम आए थे वनवास के लिए, तापस भेष विशेष उदासी, चौदह वर्ष राम वनवासी। तो चित्रकूट का पहला गेट मिलता है ऋषि वाल्मीकि जी का आश्रम है।
हम्म।
वाल्मीकि जी वहाँ चित्रकूट में थे, पार्वत में। वहाँ से जब राम जी आए, राम जी चित्रकूट आए तो वाल्मीकि जी से मिले तो वाल्मीकि जी ने उनको, राम जी ने पूछा कि प्रभु मेरे रहने का स्थान बतलाइए।
जब
उन्होंने कहा कि प्रभु आप तो हर जगह में व्याप्त रूप से विराजमान हैं, अब मैं ऐसा कौन सा आपको स्थान बताऊं, क्योंकि आप तो कणकण में हर जगह विराजमान हैं। उन्होंने कहा कि यदि आपको चौदह वर्षों का वनवास ही करना है तो यहाँ पे एक, जिसको आप लोग चित्रकूट के नाम से जानते हैं। तब राम जी यहाँ आए तो मंदाकिनी पे स्नान करे, तो ये मंदाकिनी हमारी माता सती अनुसुईया जो रही, उनकी तपस्या की निकाली हुई गंगा है ये। उन्होंने जब अत्रि वाल्मीकि जी को, अत्रि मुनि जी को प्यास लगी, तब उन्होंने ये गंगा को उद्गम किया, तो इसलिए इसका नाम है मंदाकिनी। मंद धारा है इसकी, मंदती, मंदाकिनी पापों का नाश करने वाली है।
हम्म।
और जब राम जी चित्रकूट में आए तो यहाँ मंदाकिनी में गोता लगा के लक्ष्मण जी को भोलेनाथ के पास भेजे। तो भोलेनाथ जी भगवान का भजन करते रहते हैं। यहाँ राजा धीराज महाराज मत गजेंद्र नाथ के नाम से जाने जाते हैं। जिस स्थल में आप बैठे हुए हैं तो ये ब्रह्मपुरी के नाम से जानी जाती है। बताते हैं कि यहाँ ब्रह्मा जी ने सतयुग में राम जी के आने की प्रतीक्षा के लिए कई यज्ञ किए, एक सौ आठ यज्ञ किया, बड़े बड़े कुंड बनाया, बड़े बड़े यज्ञ किया ब्रह्मा जी ने। इसको ब्रह्म ब्रह्मारण के नाम से जाना जाता है। चित्रकूट के वैसे तीन नाम है। जब राम जी आए हैं, जब राम जी के पहले तो इसका नाम था चित्रकूट। चित्त नाम के एक ऋषि थे, उन्होंने इतनी तपस्या की कि अपने मन को कूट कूट के उसी चित्रकूट में लगा दिया। इसलिए ये संतों का प्यारा चित्रकूट है। और यहाँ पे जैसे आप बैठे हैं तो यहाँ ब्रह्मा जी ने यज्ञ किया, साधु समाजू सिया सहित राजत रघुराजू, बट छाया वेदिका बनाई, सिया निज पान सरोज सुहाई।
पर मुनि वेद
तुलसी तरुवर विविध सुआए, कहूँ कहूँ सिय कहूँ लखन लगाए। तो यहाँ पे वेदी में हवन करने का बहुत महत्व है, जिसकी भी इच्छा होती है यहाँ रुकने की भी बहुत व्यवस्थाएं हैं। अभी यहाँ से जैसे हम मंदाकिनी का स्नान किया, मजगेंद्र नाथ जी में जल चढ़ाया, फिर इसके बाद हम कामदगिरी की ओर जाते हैं। कामतानाथ जी के चार मुखारविंद है, चारों मुखारविंदों का हम लोग परिक्रमा लगाते हैं। लेकिन यहाँ का एक प्रमाण और है कि चित्रकूट चिंताहरण आए सुख के चैन, पाप कटिंग युग चार के सो बसत कामदा नैन। तो यहाँ पे लोग आते तो हैं दर्शन करने के नाम से, लेकिन कुछ लोग तो दर्शन करने ही आते हैं, कुछ लोग अपना आनंद लेने आते हैं, कुछ लोग पिकनिक बनाने के लिए आ जाते हैं। भाई देखो तीर्थ है ये, आश्रम आश्रय का होता है।
हम्म।
भाई जैसे स्टेशन है तो स्टेशन बाई स्टेशन में जब ट्रेन जाती है तो स्टेशन मिलते हैं, तो इसलिए यात्रियों के लिए ये आश्रम जो है तो ये स्टेशन ही है। या इसमें यात्री आए, बढ़िया रुके, परिक्रमा लगाए कामतानाथ जी की, अपने चार मुखारविंद है।
कामतानाथ भगवान की
बोलो कामद बिहारी सरकार की जय।
जय।
पहला मुखारविंद है भगवान का, ब्राह्मण का मुख है। दूसरा गौमुख द्वार है, तीसरा अग्निमुख द्वार है, चौथा गुप्त द्वार है, संत मुख है।
चौथा
हम्म।
वहां पे भगवान राम गुप्त रूप में सरजू धारा वो बोला जाता है। कोटि कल्प काशी बसे, मथुरा कल्प हजार, एक निबस सरजू बसे तो तुले न तुलसीदास। वहां पे एक मिनट जितना बैठने का महात्म्य है उतना चारों मुखारविंदों के दर्शन करने का महात्म्य है। कामतानाथ जी के चारों मुखार बिंद दर्शन करने का मतलब है, जैसे हम लोग गए भगवान का दर्शन किया, अब जैसे देखा कि क्या छटा है।
हम्म।
प्रथम मुखारविंद में दो मूर्तियां हैं, जो बड़ी बड़ी विशाल मूर्ति है उसके मुख से सात शालिग्राम निकले हुए हैं, जो पांच डाढ़ के रूप में रखे रहते हैं, दो दो मुख में रखे रहते हैं। इसी तरह आप दूसरे मुखारविंद में जाएंगे तो वहां गौमुख द्वार बोला जाता है। आजकल तो वैसे पहले मुखारविंद को दूसरा मुखारविंद कहते हैं, दूसरे मुखारविंद को पहला कहते हैं।
हम्म।
तो वो प्राचीन मुखारविंद वही है जो जिसको दूसरा बोलता है।
अच्छा। हम्म।
इसके बाद आप जाएंगे तो भरत मिलाप का दर्शन होता है चित्रकूट में है।
फिर लक्ष्मण पहाड़ी
जो इसके बाद लक्ष्मण पहाड़ी ही अपने निर्माणी अखाड़े का ही स्थान है। और उसके नीचे फिर जब उतरेंगे तब चित्रकूट में कामतानाथ जी का तिथि मुखारविंद है, लक्ष्मी नारायण मंदिर खोही बड़ा अखाड़ा।
हम्म।
तो ये अग्निमुख द्वार है। वैसे हम लोग जब रहते थे, जब बैठते थे कामतानाथ में, जब बैठते हैं तब लोग हमसे यही प्रश्न किया करते हैं, बोले महाराज भगवान का मुखारविंद बहुत बड़ा हुआ है।
हम्म।
तो हमने कई बार बताया कि देखो जैसे अग्नि मुख द्वार होता है तो अग्नि में कोई ज्वाला का विशेष नहीं होता है, क्या पता किस समय अग्नि कौन सी ज्वाला अपनी बना ले, तो अग्नि मुखारबिंद तो बड़ा रहेगा ही।
हम्म। हम्म।
इसके बाद फिर लेटे हनुमान जी मिलते हैं, बाहर के हनुमान जी उनको बोलते हैं।
हम्म।
कामतानाथ जी का परिक्रमा करते करते चतुर्थ मुखारबिंद में बैठने का ही महात्म्य होता है, वहां दर्शन नहीं होता है। कामदगिरी भय राम प्रसादा अवलोकत अपरत विषादा। आज इसी के उससे हम और इसी से चित्रकूट से थोड़ा दूर जाएंगे तो सती अनसुईया आश्रम है और एक वनवासी राम मंदिर है, वो भी निर्माणी अखाड़े से ही है।
के बाद पाँच किलोमीटर।
और फटकशिला धाम है, फटकशिला का जिसने जिक्र किया जाता है कि वहां पे राम जी जानकी जी का श्रृंगार किया है।
हम्म।
तो कहते हैं कि भगवान कृष्ण ने निन्यानवे रास किया, एक सौ आठ रास किया भगवान कृष्ण ने,
हम्म। हम्म।
लेकिन राम जी तो यहाँ निन्यानवे रास किए हैं चित्रकूट में, जो एक बच गया था उसी को कृष्ण जी ने कह दिया, तो उसी को महाराष्ट्र बोला। देखो प्रयागराजों में तो समस्त तीर्थों के राजा हैं वो, वो भूमि की कोई महत्ता तो कर ही नहीं सकता।
जी। हम्म।
या प्रयागराज ऐसी भूमि है कि वहाँ बड़े बड़े ऋषि, त्रिवेणी की धारा स्वयं बहती हैं।
हम्म।
और इसी में हमारे परम पूज्य श्री महंत धर्मदास जी महाराज को ही ये दायित्व मिलता है अखाड़ों का खालसा लगवाने का, और इसमें कोई हमको ज्यादा वो नहीं रहता। इसी के साथ वाणी को विराम। जय जय श्री सीताराम जी महाराज की जय।
जय।